इस वीडियो में हम photo like campaigns के बारे में सीखेंगे इसके लिए मैं campaigns tab में photo like campaigns के अंड़ गई हूँ input में आपको campaign का नाम डालना पड़ेगा यहां पर मैं photo like डाल रहे हूँ आपके मर्जी से कुछ भी नाम डाल सकते है आपको account select करना पड़ेगा जिस पर आपको काम करना है आप photo ID से load कर सकते हैं तो इसके लिए आपको browse करना पड़ेगा एक photo photo ID तो मेरे पास यहाँ पर तीन photo IDs है ब्राउजर में आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर आपको photo ID मिलेगा आप देख सकते हैं अभी मैंने like नहीं किया है वो photo को तो मैंने यह तीन photo ID ब्राउज कर लिए है number of photo to be light पांच रखा है मैंने और मैं अपना data save कर रही हूँ schedule time अभी मैं set करूंगी start time और stop time आप यहाँ पर डाल सकते हैं start time मैंने to 17 डाल दिया है date भी मैं select कर रही हूँ daily option का आपको इधर दिया गया है एक block stop time भी मैं भी set कर रही हूँ 303 को और stop date भी मैंने select कर दिया है अब delay in seconds यूज कर सकते हैं अगर आप चाहे तो अब मैं सब information सेव करूंगी आप देख सकते हैं saved campaign details में इस सब information आपका आ चुका है gram dominator मैंने एक account से ले कर दिया है मेरे start दबा दे gram dominator ने like schedule डाल दिया है 218 को होगा अभी 217 को हुआ है time है तो 218 को चालो होगा ये क्यूंकि हमने start time 218 mention किया है 218 हो गया है इसके लिए photo like process gram dominator ने start कर दिया है और finish हो गया है ब्राउजर में जाके verify करने के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ ये photo जो liked नहीं था अभी like हो चुका है gram dominator के साहियता से